हे गाइस, मैं हूं DEEPENDRA. तो इससे पहले वाली VIDEO में मैंने बात करी थिंकिंग के बारे में, थिंकिंग कितनी इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या फायदे होते हैं थिंकिंग से, इस चीज के बारे में मैंने बात करी। पर आज की इस VIDEO में मैं बात करने के लिए आया हूं OVERTHINKING के बारे में। तो मैं आपको बता देता हूं, जैसे थिंकिंग बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा फायदेमंद है, OVERTHINKING उतनी ही ज्यादा नेगेटिव है, OVERTHINKING उतनी ही ज्यादा खतरनाक है आपके लिए भी, आपके साथ वालों के लिए भी। अब मैं आपको बता देता हूँ स्टेजेस। सबसे पहले आप किसी चीज के बारे में सोचना शुरू करोगे, लेकिन फिर आप किसी एक चीज के बारे में, दोस्त के साथ छोटी-मोटी लड़ाई हो गई, पेरेंट्स के साथ हल्की-फुल्की लड़ाई हो गई, सोचने तक ठीक था क्योंकि सोच के आप उस पर अमल कर सकते हो, उसको बेहतरीन कर सकते हो, पर आप फिर उसके ऊपर OVERTHINKING करने लग जाते हो। और OVERTHINKING का नुकसान ये होता है कि स्टार्टिंग में तो आप उस चीज को थोड़ा-थोड़ा OVERTHINK करोगे, पर फिर बाद में वो आपको ड्रास्टिकली IMPACT करने लग जाएगी, आपको नेगेटिवली IMPACT करने लग जाएगी और आप हर चीज पे OVERTHINK करोगे। किसी ने कुछ कह दिया, आप रात रात भर उस बात को लेके बैठे रहोगे, रात रात भर आप उस चीज पे सोचते रहोगे, अलग-अलग थॉट्स आते रहेंगे, अलग-अलग ख्याल आते रहेंगे, जो कि काफी ज्यादा नेगेटिव होंगे। अब मैं आपको बता देता हूँ CONSEQUENCES क्या-क्या होते हैं OVERTHINKING के। OVERTHINKING के CONSEQUENCES में से जो मेन है वो है एंग्जाइटी अटैक्स। सबसे बड़ी दिक्कत, आप रात को सो रहे हो, एकदम से आप उठ जाओगे, ये घबराहट, पसीने ये आने लग जाएंगे। आप सोचने लग जाओगे कि भाई ये चीज हो गई, अब इससे ये हो जाएगी, इससे ये हो जाएगी, इससे ये हो जाएगी, इससे ये हो जाएगी, मेरा क्या होगा। आप उसको सॉल्व करने के बारे में कभी नहीं सोचोगे, आप बस ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, मेरा क्या होगा, आप बस यही चीज सोचोगे। तो ये OVERTHINK का, का अलग बात है। दूसरी बात क्या है, आप हर चीज को नेगेटिवली देखोगे। पेन का ढक्कन खुला हुआ है, गलती से अगर मैंने पेन जेब में रख दिया तो मेरी शर्ट की जेब खराब हो जाएगी। आपने ये कुत्ता घूम रहा है, मैं इसको ज्यादा रोटी डाल दूंगा तो ये बिगड़ जाएगा, ये मेरे ही घर पे पड़ा रहेगा, यहीं पे पोटी करता रह जाएगा। भाई तो पहले रोटी तो डाल। This is the negative impact of overthinking. इसके अलावा जो है ना, आप हर चीज पे डाउट करने लग जाओगे, हर इंसान पे डाउट करने लग जाओगे। ये मेरी मदद कर रहा है तो क्यों कर रहा है, ये मेरी मदद क्यों नहीं कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा तो क्यों नहीं कर रहा है। या फिर आप खुद पे डाउट करने लग जाओगे। जिस वक्त इंसान की सबसे बड़ी दिक्कत या सबसे बड़ी नेगेटिविटी जब इंसान में आती है वो तब आती है जब वो खुद के ऊपर डाउट करने लग जाता है। इसलिए कभी भी खुद पे डाउट मत करिए। दूसरी चीज क्या है कि आपको स्लीप डेफिशिएंसी आ जाएगी। आप ग्यारह बजे सोओगे, आप चार बजे तक सोचते रहोगे किसी एक चीज के अराउंड अराउंड अराउंड, और वो कोई कंक्लूसिव थिंकिंग नहीं होगी, आप उसका कोई SOLUTION नहीं ढूंढ पाओगे। इट्स जस्ट OVERTHINKING जो कि बहुत ज्यादा नेगेटिव होती है। इसके अलावा अलावा अब मैं CONSEQUENCES के अलावा इन CONSEQUENCES से और भी दिक्कत आती है, जैसे कि फेलियर हो गया, अननेसेसरी आप अपने आप से लाइक टेंशन पालते रहोगे, अपने अंदर अपने अंदर एक दिक्कत पालते रहोगे आप, बहुत ज्यादा बहुत बड़ी दिक्कत पालते रहोगे आप। तो ये भी एक बहुत बड़े नेगेटिव IMPACT है OVERTHINKING का। इसके साथ में आप क्या है कि आपका बीपी फ्लक्चुएट करने लग जाएगा, कभी आपको बहुत ज्यादा घबराहट हो जाएगी, कभी आप लोग बिल्कुल ही नाकाम हो जाओगे कि आपको घंटा कोई फर्क नहीं पड़ता किसी चीज से। ये सच्चाई है।
अब अगली बात जो आती है वो है कि कैसे प्रिवेंट करें हम OVERTHINKING को। तो देखो, OVERTHINKING ना कोई बीमारी नहीं, बट OVERTHINKING ना एक रूटीन है जो बन जाता है आपका, और रूटीन तोड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम काफ़ी सारी चीज़ों में कहते हैं कि भाई रूटीन बनाना ज़रूरी है, पर इसमें हम कहेंगे कि रूटीन तोड़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आप रूटीन तोड़ने की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इस रूटीन को तोड़ने की इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आप अपने आप को एंगेज्ड रखो हमेशा, किसी चीज़ के अंदर, किसी पढ़ाई के अंदर, किसी भी चीज़ के अंदर आपको जो चीज़ पसंद है, और इसके लिए आपके अंदर पैशन होना ज़रूरी है। आप पैशन कैसे ढूंढे, इसके ऊपर भी मैं वीडियो जल्दी बनाऊंगा। और एक और चीज़ जो मैं आपसे बताने जा रहा हूँ कि आप अपने आप को बिजी रखो। और आजकल तो ऑनलाइन एरा का टाइम है, हर चीज़ आप ऑनलाइन सीख सकते हो, हर चीज़ आप ऑनलाइन कर सकते हो, यहाँ तक कि आप जॉब्स भी वर्क फ्रॉम होम कर सकते हो, छोटा मोटा पार्ट टाइम जॉब उठा के। तो इसके फायदे क्या होते हैं आपको कि आप अपने आप को एक्सप्लोर कर पाओगे कि भाई मेरे को कहीं और सोचने की टाइम ही नहीं लगेगा OVERTHINKING का, आप करेक्ट थिंकिंग कर पाओगे। इसके अलावा आप बात करो, लोगों के साथ इंटरेक्ट करो, डिस्कशन करो, अपने दोस्तों के साथ डिस्कशन करो। लेकिन याद रखो, आपको SOLUTION उन्हीं दोस्तों से मिलेगा जो आपके सच्चे हैं, रियल फ्रेंड्स। अब आप पूछोगे रियल फ्रेंड्स कौन होते हैं, तो इसके बारे में भी मैं आपको फिर कभी किसी और वीडियो में जरूर बताऊंगा। अच्छा, अब मैं आगे बता देता हूं आपको कि जो आपके ड्रीम्स हैं, आपके आइडियाज हैं, आपके प्लान्स हैं, आप वो भी आपको OVERTHINKING करने पे मजबूर कर देते हैं। क्यों? क्योंकि आप भाई कोई चीज़ सोच रहे हो, ऐसे कर लूंगा, वैसे कर लूंगा, ऐसे कर लूंगा, ऐसे कर लूंगा, वैसे कर लूंगा, लेकिन आप करते नहीं हो। आप खाली उसको सोचते रहते हो, साइकिल को घुमाते रहते हो, घुमाते रहते हो, घुमाते रहते हो, आप करते नहीं हो उसको। तो ये भी एक नेगेटिव IMPACT है OVERTHINKING का। तो इसलिए आप अपने प्लान्स को इंप्लीमेंट करो, उस पर काम करो, पेपर वर्क करो। जब तक आप इंप्लीमेंटेशन नहीं करोगे, आप किसी चीज़ को अचीव नहीं कर पाओगे और आप उसके बारे में सोचोगे, OVERTHINK करोगे और फिर दिक्कत में हो जाओगे। और at the end of the day मैं आपको बता देता हूँ, OVERTHINKING के कारण ही लोग डिप्रेशन में जाते हैं। तो प्लीज़ OVERTHINK मत करो, थिंक करो, पॉजिटिव थिंक करो, अपने आप को एंगेज रखो, इंटरेक्ट करो। अपने आप को बचाना आपका काम है, क्योंकि आप अगर OVERTHINK करोगे तो आप मेंटली अनवेल रहोगे, और अगर आप मेंटली अनवेल रहोगे तो आप फिजिकली भी अनवेल रहोगे। Thank you guys. तो आप पसंद, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you, peace out.